स्वागत है आप सभी का StockmarketHill में। आज देखने वाले हैं कि TV18 के जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट है वो कैसे आए हैं, क्योंकि आज के दिन कंपनी को क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस करने थे जो कि कंपनी ने कर दिए हैं। तो चलिए देखते हैं रिजल्ट कैसे हैं। सबसे पहले हम देखेंगे स्टैंड लोन बेसिस पे रिजल्ट, और यहाँ पे जो डेटा शो होगा वो लाख में होगा। तो अगर आप देखेंगे इनकम तो 357 करोड़ की इनकम इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में 306 करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले तीन सौ अड़सठ करोड़ की इनकम थी। तो इनकम क्वार्टर क्वार्टर बढ़ी है, लेकिन साल दर साल इनकम हमें कम देखने को मिल रही है। बात करते हैं टोटल एक्सपेंस की, तो इस क्वार्टर में कंपनी ने 338 करोड़ खर्च किए हैं, पिछले क्वार्टर में 323 करोड़ खर्च किए थे, एक साल पहले दो सौ इकहत्तर करोड़ खर्च किए थे। तो आपको दिख रहा है कि एक्सपेंस है क्वार्टर क्वार्टर बढ़ा है, लेकिन साल दर साल देखेंगे तो उसमें और ज्यादा बढ़ा है। तो एक्सपेंस कंपनी ने ऑल ओवर ज्यादा खर्च कर दिया पिछले क्वार्टर और पिछले साल के मुकाबले। अब हम देखने वाले हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो इस क्वार्टर में 19 करोड़ का प्रॉफिट आ रहा है, पिछले क्वार्टर में 16 करोड़ का लॉस था, एक साल पहले 96 करोड़ का प्रॉफिट था। तो profit before tax quarter on quarter अच्छा है, लेकिन साल दर साल यहाँ पे वीक है। फाइनल प्रॉफिट देखेंगे तो 31 करोड़ का फाइनल प्रॉफिट आ रहा है, पिछले क्वार्टर में 12 करोड़ का लॉस था, एक साल पहले 72 करोड़ का प्रॉफिट था। तो यहाँ स्टैंड लोन में आपने देखा कि क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे हैं, साल दर साल अच्छे नहीं है। तो यहाँ तक तो न्यूट्रल दिख रहा है, अभी तक तो बहुत ज्यादा ना अच्छा कहेंगे ना बहुत ज्यादा खराब कहेंगे। अब हम चेक कर लेते हैं कंसोलिडेटेड बेसिस पे रिजल्ट कैसे हैं, क्योंकि वहां पे अगर अच्छे होंगे तो रिजल्ट अच्छे हैं, वहां पे खराब होंगे तो रिजल्ट बेकार है। तो आ चुके हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट हम चेक करने। अब यहाँ पे भी देखेंगे तो डेटा जो शो होगा आपको वो लाख में होगा, जैसा कि देख सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे इनकम देखेंगे तो 1822 करोड़ की इनकम है, पिछले क्वार्टर में चौदह सौ तिरासी करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले देखेंगे पंद्रह सौ बानवे करोड़ की इनकम थी। तो यहाँ पे जो इनकम है बढ़ी है क्वार्टर क्वार्टर भी, ईयर ऑन ईयर पे भी। एक्सपेंस 1812 करोड़ का इस क्वार्टर में कंपनी ने खर्च किया, पिछले क्वार्टर में चौदह सौ पिचासी करोड़ का खर्च किया था, एक साल पहले देखेंगे तो बारह सौ उनचास करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया था। तो एक्सपेंस भी यहाँ पे कंपनी ने बहुत ज्यादा खर्च कर दिया है, क्वार्टर क्वार्टर पे भी, ईयर ऑन ईयर पे भी। तो कह सकते हैं यहाँ तक जो परफॉर्मेंस है वो कुछ खास अभी तक दिख नहीं रहा है, क्योंकि एक्सपेंस बहुत ज्यादा कंपनी ने खर्च कर दिया है। लेकिन अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे जो कि 24 करोड़ का आ रहा है, और पिछले क्वार्टर में देखेंगे 9 करोड़ का था, एक साल पहले 355 करोड़ का था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपको पिछले क्वार्टर की तुलना में अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन पिछले साल की तुलना में बहुत कम प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो आपको पता है यहाँ पर जिस तरह से नतीजे आए हैं उसी के बाद इसमें थोड़ा सा आपको सेलअप देखने मिला है, क्योंकि मार्केट ने क्या देखा, मार्केट ने ये देखा कि एक साल पहले तो बहुत प्रॉफिट हुआ था, बट अब की बार उतना प्रॉफिट नहीं हुआ। इसीलिए लोगों ने जो, जो भी ट्रेडर होते हैं, इंट्राडे ट्रेडर होते हैं, वो लोग देखते हैं स्टॉक में जो, अ, रिजल्ट है वो अच्छे नहीं है तो वो लोग सेल कर देते हैं, जिस वजह से स्टॉक नीचे आ जाता है। इसीलिए आप अगर आप देखेंगे यहाँ पे टोटल प्रॉफिट देखेंगे तो वो भी यहाँ पे आपको क्वार्टर क्वार्टर तो अच्छा देखने को मिला है, लेकिन साल दर साल काफी ज्यादा यहाँ पे जो प्रॉफिट है उसमें कमी देखने को मिल रही है। और आपको पता होना चाहिए नती-, नतीजे कितने बजे आए हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑलमोस्ट ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट पे नतीजे आए हैं। और अगर आप इसका देखेंगे करंट प्राइस, यहाँ पे प्राइस देखेंगे हाँ, ग्यारह बज के उनचास मिनट पे, तो ये देखिए ग्यारह पैंतालीस के बाद की जो कैंडल है उसके बाद बहुत तेजी से हमें सेलिंग देखने को मिली है। यहाँ पे देखिए रिजल्ट कितने बजे हैं, ग्यारह सैंतालीस पे।
और देखिए उसके पहले ही 2-3 मिनट पहले ही इसमें सेलिंग देखने को मिल गई। तो यहाँ पे जो रिजल्ट है वो मार्केट को अच्छे नहीं लगे, उसी वजह से हमें यहाँ पे सेलअप देखने को मिला है। तो आपको ये समझ में आ गया कि आज के दिन सेलअप क्यों आया और रिजल्ट कैसे है, ये भी आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देख लेते हैं यहाँ से कितना नीचे स्टॉक आ सकता है या फिर कब ये स्टॉक जो है ऊपर जाएगा, ये भी हम समझने वाले हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर स्टॉक 35 पे आ जाता है तो बहुत अच्छा है। अगर आपको बाय करना है, स्टॉक बाय करने के लिए देख रहे हैं तो पैंतीस रुपए पे जैसे स्टॉक आता है आप वहाँ पे बाय कर सकते हो डेफिनेटली, वहाँ पे बहुत अच्छा आपको मोमेंटम मिलेगा, अपसाइड की रैली वहाँ से आ सकती है। लेकिन अभी के लेवल पे स्टॉक बाय करने लायक नहीं है, थोड़ा सा नीचे आता है, 35 पे आता है, डेफिनेटली वहां पे आप बाय कर सकते हैं। या फिर स्टॉक, स्टॉक क्या करे, यहाँ पे लगातार कंसोलिडेट करे और 38 के ऊपर निकले, 38 के ऊपर जब क्लोजिंग दे वहां पे भी आप चाहें तो बाय कर सकते हैं और ऑलमोस्ट आपका 43 के आसपास टारगेट हो सकता है। तो दोनों चीजें मैंने आपको बता दी, जब ये 35 पे आता है तो बेस्ट सिनेरियो है बाइंग का, या फिर जब ये कंसोलिडेट करके 38 के ऊपर निकलता है या फिर 38 के ऊपर क्लोजिंग देता है वहां पे आप बाय कर सकते हैं, 43 आपका टारगेट रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। स्टॉक को बाय सेल करने की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए, सिखाने के लिए कि मार्केट में हम किस तरह से स्टॉक पे एनालिसिस कर सकते हैं और रिजल्ट का आउटकम के बेसिस पे किस तरह से हम यहाँ पे अगली स्ट्रेटेजी अपनी बना सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें आई होप मैंने आपको अच्छे से समझाया होगा। तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे।